नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, क्या trading for a living is possible? Possible है कि trading करके हम जिंदा रह सकते हैं, हम अपना परिवार चला सकते हैं, हम अपना घर चला सकते हैं। मैं एकदम लेविश लाइफ की बात नहीं बोल रहा हूँ कि trading से हमने करोड़पति, लखपति या फिर अरबपति बन जाना है, उस चीज़ की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं ये बात कर रहा हूँ कि जैसे हम जानते हैं कि 90% ट्रेडर जो हैं वो नुकसान करते हैं, 10% ही पैसा बना पाते हैं। तो क्या हम उन 10% में आ सकते हैं? तो कैसे हम उन 10% में आ सकते हैं, इस बात को हमने समझना है। किस कारण से हमारे नुकसान होते हैं, बहुत सी बातों का हमें ध्यान रखना होता है trading के लिए। तो trading for a living possible है या नहीं है, इसी के ऊपर आज हम पूरा एक चर्चा करेंगे आप लोगों के साथ में। तो यहाँ पर मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन में लेके चलता हूँ, वहाँ पर मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा कि हमें क्या-क्या देखना चाहिए जब हम trading करते हैं। फिलहाल मेन क्या Options Trading में जब हम जाते हैं तो हमें क्या-क्या, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, trading में जब हम जाते हैं तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इस बात की मैं चर्चा करूंगा। मैं ये बताने की कोशिश करूंगा कि मैं क्या-क्या देखता हूं, मैं किन चीज़ों पे ध्यान रखता हूं। ओके, तो मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ लेके चलता हूं। देखिए, ये मैं लेके आ गया आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन में। तो Trading for a Living क्या पॉसिबल है, ये हमने देखना है। मैं मानता हूं कि हाँ पॉसिबल है। देखो, 10% लोग ही सक्सेस होते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा कि मैं भी बहुत ज़्यादा सक्सेस हूँ इसमें, Stock Market में बहुत लाखों करोड़ों रुपए मैंने बना लिए, ऐसा भी नहीं है। लेकिन हाँ, मैं अपना जीवन जी सकता हूँ Stock Market से, Stock Market trading से। कैसे trading करनी चाहिए, किस तरह से करनी चाहिए, ये मैंने भी बहुत सालों में सीखा है। ओके, तो मैं मानता हूँ कि हाँ पॉसिबल है। अब हमें क्या देखना चाहिए, हमें किन चीज़ों पर ध्यान रखना चाहिए, इसे भी हम समझेंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं मानता हूँ वो है Mindset. देखो, trading के लिए जो सबसे पहली चीज़ है वो मैं मानता हूँ कि Mindset. हमारा जो Mindset है ये एकदम बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, discipline होने चाहिए हम, सही है, discipline होने चाहिए और हमारे जो अभी ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्लियर होने चाहिए। emotional control हमारे को होना चाहिए trading में। सबसे मेन चीज़ रहती है, बहुत सारे लोग इमोशन पे ही कंट्रोल नहीं रख पाते हैं अपने, तो इमोशन पे कंट्रोल रहना बहुत ज़रूरी है। जब भी हम जब भी हम trading करते हैं तो हमारे इमोशन पे कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। पेशेंस होना चाहिए हमें। हमारी trading करने के बाद हमने कोई strategy बनाई तो पेशेंस के साथ में बैठना होता है। ऐसा नहीं कि अभी मैंने बनाई और मैं देखने लगा रही कुछ हुआ क्या, प्रॉफिट हो रहा है नहीं हो रहा है, लॉस हो रहा है, क्या हो रहा है, अपनी strategy में एकदम से चेक कर रहा हूँ, नहीं, हमें पेशेंस के साथ बैठना पड़ता है। जब हम ऑप्शंस में करते हैं तो हमें पता रहता है कि वहाँ पे बहुत सारे ग्रीक्स, बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं, तो पेशेंस के साथ हमें बैठना पड़ता है अपनी strategy में।
और हमारे पास एबिलिटी होनी चाहिए अपने प्लान के ऊपर अडिग रहने की कि भाई हाँ, हम अपने प्लान के ऊपर, जिस प्लान पे हम चल रहे हैं उस प्लान को फॉलो करना। मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि उस प्लान को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, जो भी हमने प्लान बनाया। ऐसा नहीं कि अभी मेरा व्यू है कि भाई मेरे को लगता है कि महीने भर में बाजार ऊपर जा सकता है, या सपोज एग्जांपल लेते हैं रिलायंस ऊपर जा सकता है, मेरे को महीने भर में लगता है कि रिलायंस तेज हो सकता है, और आज अगर थोड़ा नीचे आया तो मैंने अपना व्यू चेंज कर लिया, नहीं रिलायंस अब नीचे गिर जाएगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जो हमने व्यू बनाया है, उस प्लान, जो भी हमने प्लान बनाया है उस पर हमें स्टिक रहना पड़ता है। अब एक एग्जाम्पल से ही मैं समझाना चाहूँगा थोड़ा सा Mindset को। अगर हमारा ट्रेड गलत चले जाता है, अगर हमारा ट्रेड गलत चले गया तो हमने क्या करना होता है, हमने उसमें रिएक्ट नहीं करना है, एकदम से रिएक्ट नहीं करना होता है कि अरे ट्रेड गलत हो गया, एकदम से रिएक्ट कर रहे हैं कि भाई अब मैं कुछ और करता हूँ, यहाँ से निकल जाता हूँ, फिर लॉन्ग पोजीशन को काट के शॉर्ट साइड में जाता हूँ। तो ये सब एकदम से नहीं करना होता है, आराम के साथ में काम करना होता है। जब भी हम काम करते हैं तो एकदम से रिएक्ट नहीं करना है। हमें अपनी strategy, जो भी हमने प्लान बनाया है उसके उसे फॉलो करना है, उस पर ध्यान देना है। हमें ये पता होना चाहिए कि trading में शॉर्ट टर्म लॉस होते ही हैं, ये बात हमें पता होनी चाहिए कि trading में शॉर्ट टर्म लॉस होते हैं। तो हमें अपने प्लान के साथ में चलना है, जो भी हमने strategy बनाई है, जो भी हमने प्लान करा है उसके हिसाब से चलना है। अपने माइंड को बार बार चेंज नहीं करना है कि अभी तेज़ी कर लेता हूँ, अभी मंदी कर लेता हूँ, अभी मैं न्यूट्रल हो जाता हूँ। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो एकदम एकदम से डिसीजन नहीं लेना होता। लोग तो दिन में तीन तीन चार चार बार डिसीजन चेंज करते रहते हैं, तो ऐसा नहीं करना है बिल्कुल भी। तो हमें बहुत सोच समझ के काम करना होता है जब भी हम काम करते हैं। तो फिर आता है सेकंड पार्ट जो मैं मानता हूँ, Money Management. देखिए, Money Management बहुत ज़रूरी है जब भी हम trading करते हैं। Mindset के बाद हमारा Money Management, और अगर हम Money Management प्रॉपर तरीके से करते हैं तो हमारा Mindset भी बहुत स्ट्रांग रहता है। ये मेरा मैंने सीखा है बाजार से कि अगर हम Money Management अपना प्रॉपर तरीके से करते हैं तो Mindset स्ट्रांग रहता है। अब प्रॉपर Money Management जो है वो हमें बताता है क्या कि डोंट रिस्क टू मच, हमने ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है अपने कैपिटल के ऊपर। सही, अपने कैपिटल के ऊपर ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, ज़्यादा मतलब ज़्यादा रिस्की ट्रेड नहीं बनाना है। अगर हमारा कैपिटल उस ट्रेड को अलाउ नहीं करता है तो नहीं बनाना है। अब मैं एक एग्जाम्पल से भी समझाना चाहूँगा, बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं Money Management में। अकाउंट में उनके है एक लाख रुपया, सही है, एक लाख रुपया, चलो मैं इसे दो लाख कर लेता हूँ कि अकाउंट में दो लाख रुपया है, और वो क्या करते हैं, नेकेड option selling करते हैं, नेकेड option selling करते हैं। तो दो लाख वालों के लिए नेकेड ऑप्शन नहीं है। अगर आप कुछ बेच रहे हो, मानो रिलायंस अभी तीन हज़ार चल रहा है सपोज, और आपको लगता है कि ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के पुट को मैंने सेल करना है, तो अगर आप इसे बेच रहे हो तो ये नेकेड है। आप नीचे जाके कुछ बाय भी कर लो ना, ट्वेंटी एट बाय कर लो, थोड़ा सा प्रोटेक्ट हो जाओगे। अगर अचानक कभी नीचे गिर गया, सत्ताईस सौ हो गया, तो आप एटलीस्ट सेफ रहोगे। वो दो लाख वाले को तो अपने को हेज रखना बहुत ज़रूरी है।
और यही मैं एक दूसरा एग्जाम्पल बताता हूँ कि कैपिटल अगर सपोज हमारे पास 10 लाख रुपया है और मैंने 2900 का रिलायंस का पुट नेकेड भी बेचा है, नेकेड भी बेचा है, तो मेरे को प्रॉब्लम क्यों नहीं आएगी? मेरे, मैंने इस ट्रेड के लिए, रिलायंस के ट्रेड के लिए ही 10 लाख रुपया रखा है, तो ये 2900 का जो पुट है अगर मैंने इसे सेल भी करा है तो क्या होगा, अगर 2700 भी आ गया तो मुझे पता है कि नीचे में मेरे पास इतना कैपिटल है कि रिलायंस को मैं कैश में कन्वर्ट कर सकता हूँ, अपने पुट को कैश में कन्वर्ट कर सकता हूँ, जिसे हम सीएसपी बोलते हैं। तो लोग नेकेड पुट बेच देते हैं, एक एक दो लाख, दो दो लाख रुपए मार्जिन होता है, नेकेड पुट बेच देते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करना होता है। अगर हम मनी, अपने Money Management, इसे प्रॉपर Money Management नहीं बोलेंगे, 2 लाख रुपए में नेकेड ट्रेड लेना, 10 लाख रुपए नेकेड ट्रेड लेंगे चलेगा, हमें पता है नीचे में आके बाई कर लेंगे। ओके, अब अगर मैं इसका एक एग्जाम्पल और समझाने की कोशिश करूं तो if your trading account दस हज़ार रुपये हमारे ट्रेडिंग अकाउंट में है और हमने ये डिसाइड करा है कि 1 से 2% से ज़्यादा रिस्क हम नहीं लेंगे, तो 2% का मतलब हो गया कि भाई हमें मैक्सिमम लॉस 100 से 200 रुपये लेना है, सही है, हमें 100 से 200 रुपये लेना है अगर दस हज़ार रुपये ही हमारे पास कैपिटल है तो। दस हज़ार रुपये कैपिटल में हम बहुत बड़ा काम तो नहीं कर सकते, तो अगर कम कैपिटल है तो हमें ये पता होना चाहिए कि भाई 1-2% में मेरे को निकल जाना है, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो। तो ये हमने जो रिस्क लेना है वो हमें 100 से 200 रुपये लेना है अगर दस हज़ार रुपये कैपिटल है तो। ओके, ये हो गया हमारा Money Management. अब हम आ जाते हैं कि हमने Mindset भी स्ट्रांग कर लिया अपना, Money Management को भी समझ गए। फिर हमने क्या करना है, हमारे पास एक स्ट्रांग ट्रेड प्लान होना चाहिए। हमारे पास जो भी ट्रेड प्लान है वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। कैसे? हमारे पास एंट्री, कब हमने एंट्री करनी है ये हमारे को डिसाइड होना चाहिए पहले ही। ऐसा नहीं कि कोई भी स्टॉक भाग रहा है और हमने एंट्री कर ली उसमें, ऐसा नहीं करना है। हमें एंट्री हमारी प्रॉपर टाइम पर हमें पता होना चाहिए कि किस जगह पर हमने एंट्री करनी है, कब हमने एग्जिट करना है। Risk Management का जो क्राइटेरिया है वो हमारे को पता होना चाहिए हमारा। इससे क्या होता है कि भाई हमारे जो गोल्स रहते हैं जिन्हें हम अपने रूल्स को भी फॉलो कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से, और हम इमोशनल डिसीजन लेने से भी बच जाते हैं। इससे हम क्या होता है, इमोशनल डिसीजन लेने से बच जाते हैं जब हम प्रॉपर टाइम पे एंट्री एग्जिट करते हैं और हमारा पास जब एक प्रॉपर ट्रेड प्लान रहता है। अब इसे मैं एक एग्जांपल से और समझाना चाहूँगा आपको कि भाई हमने एक ट्रेड प्लान बनाया है कि भाई 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर अगर कोई स्टॉक निकलेगा तब मैं बाय करूंगा, 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर निकलेगा तब मैं बाय करूंगा। तो अगर मैंने ये प्लान बनाया है 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ही मैं बाय करूंगा, तो बीच में मुझे और कुछ नहीं करना है कि 20 डे के ऊपर भी बाय कर लेता हूँ, 10 डे के ऊपर भी बाय कर लेता हूँ, तो नाइन हंड्रेड डेज के ऊपर भी बाई कर लेता हूँ। तो मेरे को बार बार चेंज नहीं करना है। मैंने जो ट्रेड प्लान बनाया है, मुझे पता है कि अगर मेरा ट्रेड प्लान सक्सेस है, वो मेरे को प्रॉफिटेबल है, तो मेरे को उसी ट्रेड प्लान के साथ में चलना है। और स्टॉप लॉस भी दो परसेंट का लेके चलना है जब भी मैं एंट्री करता हूँ तो। तो अगर मैं नेकेड काम कर रहा हूँ तो वहाँ पर स्टॉप लॉस बहुत ज़रूरी है। अगर मैंने हेज बना रखा है तो वहाँ पर तो लिमिटेड लॉस जो हमें पता रहता है कि भाई कितना लॉस रहेगा। जैसे मैं आयरन कॉन्डर बनाया मैंने, मेरे को पता है कि मेरा कितना लॉस रहेगा। आयरन फ्लाई बनाया, मुझे पता है कि कितना लॉस रहेगा। लेकिन अगर मैं नेकेड कुछ कोई पोजीशन ले रहा हूँ कि भाई फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर अगर कोई स्टॉक निकला, मानो रिलायंस निकला फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर, अब मैं फ्यूचर बाई करना चाहता हूँ इसका और नेकेड बाई करना चाहता हूँ, तो वहाँ पर मेरे को स्टॉप लॉस लगाना जरूरी है। जहाँ पर भी मैं ट्रेड ले रहा हूँ, जिस प्राइस पे मैंने ट्रेड लिया उससे दो परसेंट का अगर मैं रिस्क ले रहा हूँ तो दो परसेंट पे नीचे मेरे को स्टॉप लॉस लगा देना है। ये नहीं सोचना है कि जब दो परसेंट नीचे आएगा तब मैं काट दूंगा, तो वो नहीं कट पाता है फिर वहाँ पर। तो ये हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग ट्रेड प्लान भी होना चाहिए। जैसे मेरे पास बहुत सारे ट्रेड प्लान रहते हैं कि मैं अगर कोई strategy बना रहा हूँ तो अगर मेरा वो गलत जा रहा है तो मैं कहीं ना कहीं से बहुत सारी मतलब एडजस्टमेंट्स के बहुत सारे तरीके मेरे को पता है कि मैं यहाँ पर ऐसे कर सकता हूँ, ये कर सकता हूँ। तो ट्रेड प्लान बहुत ज़रूरी है। ट्रेड प्लान के बाद क्या होता है कि हमारे पास एक पावरफुल Trading Strategy होनी चाहिए, बहुत पावरफुल Trading Strategy हमारे पास होनी चाहिए। कैसी पावरफुल strategy, मतलब इससे क्या होता है, देखो जब trading strategy should be based on a proven methodology, मतलब हमारी जो Trading Strategy हो वो किसी मेथोडोलॉजी के ऊपर होनी चाहिए, मतलब वो सिद्ध होनी चाहिए किसी चीज़ से, प्रोब होनी चाहिए कि हमें पता होना चाहिए कि हाँ ये जो strategy है ये काफ़ी अच्छी वर्क करती है, उसके ऊपर ही मेरे को काम करना है। ओके, तो हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग strategy होनी चाहिए, बहुत ट्रेड, बहुत पावरफुल Trading Strategy होनी चाहिए। ओके, जिससे क्या होता है कि मैं मेरे गोल्स को और रिस्क टॉलरेंस को भी समझते हुए चलूंगा कि भाई मैं कितना रिस्क ले सकता हूं और क्या मेरे गोल्स हैं, वो भी मेरे को इसमें डिसाइड होना चाहिए। ओके, अब इसका एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि सपोज मैंने एक कैश सिक्योर्ड पुट सेल करा, selling a cash secured put on stocks you want to own, ऐसा स्टॉक जिसे मैं खरीदना चाहता हूं, जैसे सपोज रिलायंस ही है, रिलायंस का सपोज मैंने ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का पुट सेल करा ये सोच के कि भाई मैं इसे खरीदना चाहता हूं और अभी करंट प्राइस रिलायंस का सपोज तीन हज़ार रुपये, सही है। तो यहाँ पर क्या है, generate income while positioning yourself to buy stock at a discount. हाँ, ये मतलब कि मैं इस पुट को बेच रहा हूँ, इसलिए बेच रहा हूँ कि भाई मैं करंट भाव पर रिलायंस इतना महंगा तीन हज़ार के भाव में नहीं खरीदना चाहता, मैं खरीदना चाहता हूँ ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के पास में, सही है। जैसे जो सी एस पी हम बोलते हैं, तो सपोज उस strategy का एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिया है कि भाई अगर ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का पुट मैं बेचता हूँ और रिलायंस ट्वेंटी सेवन हंड्रेड भी आ गया तो मेरे को यहाँ पर बाय के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैं तो यहाँ पे नहीं खरीद रहा, मैं तो 2900 पर खरीदना चाहता था। तो वहाँ से भी अगर नीचे गिर गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे यहाँ से 200 का नुकसान है, यहाँ से 300 का नुकसान होता, तो फिर उसे भी मैं कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट हैज कर सकता हूँ, कुछ ना कुछ उसमें काम कर सकते हैं। तो मेरा कहना ज़रूरी नहीं कि कैश सिक्योर्ड पुट ही करो, मतलब जो भी आपके पास strategy हो वो थोड़ी पावरफुल हो, उसका कुछ आ, क्या बोलते हैं उसे, वो थोड़ी सिद्ध होनी चाहिए जिस पे आपको विश्वास हो, मतलब आपकी strategy पे आपको विश्वास हो कि भाई कितनी पावरफुल आपकी strategy है, कैसे वो वर्कआउट करती है। ओके, फिर पावरफुल strategy के पास हमारे पास पावरफुल टूल्स भी होने चाहिए। टूल्स जो होते हैं वो भी बहुत स्ट्रांग होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि मैंने अपना मोबाइल चालू करा, मोबाइल से ट्रेड ले लिया, बिल्कुल नहीं। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा, अगर आप ऑप्शन trading कर रहे हैं तो आपके पास एटलीस्ट एक लैपटॉप होना चाहिए या फिर एक डेस्कटॉप होना चाहिए। लैपटॉप होगा तो ज़्यादा अच्छा है, क्यों? क्योंकि हम कहीं भी इधर उधर सफ़र करते हैं तो उसे कहीं भी ले जा सकते हैं। लैपटॉप को, डेस्कटॉप को उठा के आप बार बार इधर उधर नहीं ले जा सकते, तो इसलिए क्या है, लैपटॉप होना ज़रूरी है। इसलिए क्यों ज़रूरी है लैपटॉप होना? क्योंकि हम काफ़ी कुछ देखते हैं वहाँ पर, चार्ट्स भी जाके देखते हैं। अगर मैं मोबाइल में काम करूँ तो मैं चार्ट भी देखूंगा, मैं मेरे स्कैनर भी देखूंगा, मैं मेरा हेजिंग एक्सेल भी देखूंगा, डेल्टा हेजिंग एक्सेल भी देखूंगा, तो मोबाइल में पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए लैपटॉप होना बहुत ज़रूरी है। और फिर उन इसके साथ में क्या होता है, हमारे पास जो रिलायबल टूल्स रहते हैं, जैसे मेरे पास क्या है, मेरा हेजिंग एक्सेल है जिसका मैं यूज़ लेता हूँ, डेल्टा हेजिंग एक्सेल है जिसका मैं यूज़ लेता हूँ। चार्टिंग सॉफ्टवेयर आपके पास होना चाहिए, कोई भी सॉफ्टवेयर आप यूज़ करते हो तो वो एक चार्टिंग सॉफ्टवेयर होना चाहिए। न्यूज़ फीड्स होने चाहिए, रिस्क कैलकुलेटर्स आपके पास होने चाहिए जिससे आप एक इन्फॉर्म डिसीजन ले सकें। सही है, तो हमारे पास टूल्स भी स्ट्रांग होने चाहिए। जैसे अगर मैं एग्जांपल की बात करूं, charting tool to identify support and resistance. Support resistance के लिए हम अपना चार्टिंग यूज टूल्स का यूज़ लेते हैं कि भाई कहाँ पर सपोर्ट है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है, किस जगह पर मेरे को क्या ट्रेड लेना है, तो मेरे को चार्ट से भी काफ़ी आइडिया आ जाता है। तो ये हमारे पास होने चाहिए चार्टिंग टूल्स। ओके, फिर स्कैनर्स, स्कैनर्स बहुत ज़रूरी है। स्कैनर्स क्यों ज़रूरी है कि हम बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दें अपने रिसर्च करने में ही, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दें, तो हमें कुछ भी अगर सर्च करना है तो हमारे सामने मौजूद हो जाना चाहिए। सही है, कैसे कैसे होना चाहिए, देखो इसका एक एग्जांपल मैंने दे रखा है, Nifty fifty stock that trading near 52 week high. अब ऐसे स्टॉक्स मेरे की लिस्ट मेरे को चाहिए जो 52 वीक हाई के पास में चल रहे हैं, जो हमें बताते हैं कि थोड़ा बुलिश मोमेंटम इसमें बना हुआ है, इन स्टॉक्स में बना हुआ है, तो इसके लिए मेरे पास स्कैनर होना चाहिए। या फिर मैं 50 डे मूविंग एवरेज जब भी 100 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्रॉस करेगा तो 50 100 को क्रॉस ओवर पे भी बहुत सारे लोग काम करते हैं। ये 50 हो गया और ये हमारा 100 हो गया, तो इसके क्रॉस ओवर पे बहुत सारे लोग काम करते हैं, तो इसका भी स्कैनर हमारे पास होना चाहिए। मतलब मेरे कहने का मतलब कि हमारे पास स्कैनर्स होने चाहिए, जिस भी strategy पे हम काम करते हैं हमें स्टॉक्स फिल्टर होके आ जाएं कि कहां पर मेरा स्कैनर बता रहा है कि किस स्टॉक में मेरे को आज काम करना है।
इसलिए स्कैनर्स भी बहुत ज़रूरी रहते हैं जब हमने क्या करना है, trading for a living. Trade only best fundamental stock. अच्छा, ये भी मैं आपसे कहना चाहूँगा कि केवल हमने फंडामेंटल स्टॉक्स पे ही काम करना होता है, अच्छे स्टॉक्स पे, जो टॉप निफ्टी के टेन स्टॉक्स हैं, top ten stocks of Nifty fifty, उनमें ही काम करना पड़ता है। जैसे रिलायंस हो गया, एच डी एफ सी हो गया, हमारे पास हीरो मोटो हो गया, मारुति हो गया, अच्छे स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स की मैं बात कर रहा हूँ कि वो उनमें ही काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस चीज़ पे भी हमने फोकस करना होता है। ऐसा नहीं है कि आज मैंने यहाँ कर लिया, आज मैंने मिड कैप में कर लिया, आज स्मॉल कैप में कर लिया, आज मैं लार्ज कैप को बाय करूँगा, कल को मैं स्मॉल कैप बाय करूँगा, तो ये सब इधर उधर नहीं जाना है। अच्छे स्टॉक्स में ही काम करो तो वो भी पैसा बना के दे देते हैं। सही है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी हमने, फंडामेंटल स्टॉक्स होने चाहिए, बढ़िया बेस्ट फंडामेंटल स्टॉक्स होने चाहिए। अब आ जाते हैं what strike price to trade. अब हमें कौन से स्ट्राइक प्राइस पर ट्रेड करना चाहिए ये भी हमें पता होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर हम ऑप्शन सेलर हैं तो किसी भी स्ट्राइक प्राइस को उठा के हमने बेच दिया, या हम बाय करना है तो किसी भी स्ट्राइक प्राइस को हमने बाय कर लिया, तो ऐसा नहीं है। इसके लिए भी प्री प्री डिफाइंड होना चाहिए कि भाई कौन से स्टॉक पे हमने काम करना है, कौन से स्ट्राइक प्राइस पे हमने काम, काम करना है, तो ये हमें पता होना चाहिए। इसके लिए हम सपोर्ट रेजिस्टेंस का भी अब यूज़ ले सकते हैं कि कौन से कहाँ पर सपोर्ट है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है, उसका भी यूज़ हम ले सकते हैं। सही है। तो अब यहाँ पर हमने क्या देखना है, जैसे, जैसे सपोज एक एग्जांपल से मैं बताना चाहूँगा, if you are bullish on a stock, अगर हम किसी स्टॉक पर बुलिश हैं जिसका करंट प्राइस थाउजेंड रुपीज़ है और हमें लगता है कि वो नाइन फिफ्टी के नीचे नहीं आएगा, तो सही है, नाइन फिफ्टी के पुट को हम बेच सकते हैं। अगर हमें लगता है कि नाइन फिफ्टी का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, नहीं आएगा, तो नाइन फिफ्टी के पुट को बेच सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भी हमने Money Management वाला जो फंडा है उसे ध्यान रखना है। Money Management का जो मैंने बताया उसे ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि लाख दो लाख रुपए तो मैं नेकेड पुट बेच दूँ, वो चीज़ भी ध्यान रखनी है। सही है। तो हमारी यहाँ पर विन की प्रोबेबिलिटी भी हाई हो जाती है जब हम इस तरह से काम करते हैं, पूरे सोच समझ के, पूरे प्रॉपर तरीके से कि कौन से स्ट्राइक प्राइस पर काम करना है, ये भी हमें पता होना चाहिए। फिर हम आ जाते हैं नाइन्थ पॉइंट है हमारा, क्या है, व्हाट एक्सपायरी टू ट्रेड। अब बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं ये भी मैं बताता हूँ। वीकली अगर हम इंडेक्स की मैं बात करता हूँ तो वीकली स्ट्राइक प्राइस पर काम करते हैं बहुत सारे लोग, वीकली स्ट्राइक प्राइस पर ही लगे रहते हैं जहां पर प्रीमियम कम होता है। अब वीकली स्ट्राइक प्राइस पे काम करने का कुछ फ़ायदा है तो कुछ नुकसान भी है। कैसे नुकसान है? सपोज अगर मैं ऑप्शन सेलर हूँ, अगर मैं अपनी बात करता हूँ तो अगर मैं निफ्टी की एग्जांपल लेता हूँ, सपोज निफ्टी चल रहा है हमारा twenty four thousand three hundred, twenty four thousand three hundred हमारा निफ्टी है, और मैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड का वीकली अगर पुट सेल करता हूँ, वीकली पुट सेल करता हूँ, तो मुझे पता है मुझे प्रीमियम बहुत कम मिलने वाला है। लेकिन यही अगर मैं मंथली में चले जाता हूँ तो वहाँ प्रीमियम मुझे थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, प्रीमियम मेरे को ज़्यादा मिलेगा और मेरे ट्रेड में मेरे को सक्सेस होने के लिए टाइम भी ज़्यादा मिलेगा। वीकली में हमें पता है कि डिके ज़्यादा होता है, थीटा डीके ज़्यादा होता है कि अगर मैं दस रुपये में कोई ऑप्शन बेच रहा हूँ तो मुझे पता है वो जल्दी जल्दी गलेगा, लेकिन यहाँ पर अगर मैं सौ रुपये में कोई ऑप्शन बेच रहा हूँ तो मुझे पता है वो टाइम लेगा, लेकिन यहाँ पर मेरे को दस नहीं सौ रुपये मिलने के चांसेस हैं, भले ही मैं टाइम दे रहा हूँ वहाँ पर। सही, तो स्ट्राइक प्राइस भी, एक्सपायरी कौन सी ट्रेड करनी है ये भी हमारा एकदम क्लियर होना चाहिए। सही है, ट्रेडिंग होराइजन के हिसाब से हमारी स्ट्राइक प्राइस मैच होना चाहिए। शॉर्टर एक्सपायरी है मोर टाइम डिके, हम यहाँ पे देख रहे हैं, while longer expiry trade more time to work out, मतलब हमारे को टाइम ज़्यादा मिल जाता है अपनी strategy पे काम करने के लिए। अगर गलत भी हो रहे हैं तो उसे हम सही कर सकते हैं, टाइम मिल जाता है हमें। सही है, यहाँ पर एक एग्जाम्पल से, if you expect a stock to move within month, अगर हमें लगता है कि एक महीने के अंदर स्टॉक मूव करेगा तो हमने क्या करना है, थर्टी डेज एक्सपायरी पे ही काम करना है कि तीस दिन जो मंथली एक्सपायरी रहती है वहाँ पर काम करना है। अगर हमें लगता है कि एक हफ्ते के अंदर ही हमारा इंडेक्स मूवमेंट लेने वाला है और एक बड़ा मूवमेंट ले सकता है तो वहाँ पर हम वीकली में जा सकते हैं। सही है, लेकिन ये हमें पहले से ही डिसाइड होना चाहिए कि किस स्ट्राइक प्राइस पे और किस एक्सपायरी पे हमने ट्रेड करना है। ओके, अब ये आ जाते हैं हम, दसवां पॉइंट है हमारा, क्या है कि how much premium I received, कितना प्रीमियम मैं रिसीव्ड करूंगा, कितना प्रीमियम मेरे को रिसीव्ड करना चाहिए। देखिए, the premium received from selling option should be sufficient to justify the risk tolerance. Higher premium comes with higher risk. सही है, अब कैसे, अगर सपोज मेरा व्यू है कि मेरे को महीने में तीन परसेंट ही बनाना है, समझना मेरी बात को, मैं यहाँ पे समझाता हूँ कि मुझे तीन परसेंट ही महीने का बनाना है, तो मैं उसके हिसाब से अपने प्रीमियम का सिलेक्शन करूंगा, कि उसके हिसाब से अपने प्रीमियम का सिलेक्शन करूंगा। सही है, और अगर मेरा व्यू है कि नहीं मुझे तो दस परसेंट बनाना है, मुझे दस परसेंट बनाना है, दस परसेंट तो प्रीमियम नहीं मिलेगा, लेकिन चलो पाँच परसेंट बनाना है कि मेरे को पाँच परसेंट महीने का बनाना है, तो मैं उसके हिसाब से अपना प्रीमियम डिसाइड करूंगा। लेकिन अगर मैं पाँच परसेंट बनाने की सोचूंगा तो यहाँ पर मेरा रिस्क भी थोड़ा हाई रहेगा, और अगर मैं इधर जाता हूँ तो यहाँ रिस्क मेरा लो रहेगा। और अगर मैं सोचता हूँ कि केवल मेरे को महीने में वन परसेंट ही बनाना है, कितना वन परसेंट, तो यहाँ मेरा रिस्क और लो हो जाएगा। सही है, तो ये चीज़ हमारे को डिसाइड करना है कि किस प्रीमियम हमने कितना प्रीमियम रिसीव करना है। लेकिन उसके साथ में हमने ये भी देखना है, क्या देखना होता है कि भाई मैं जो रिस्क ले रहा हूँ वो कितना रिस्क ले रहा हूँ, क्या आने वाले टाइम में जो प्रीमियम मैं कलेक्ट कर रहा हूँ वो मेरे रिस्क टॉलरेंस को आ, आ, क्या बोलते हैं उसे, कि वो जस्टिफाई करता है नहीं करता है, जो मैं रिस्क ले रहा हूँ उसे मेरा जो प्रीमियम मैं कलेक्ट कर रहा हूँ वो जस्टिफाई कर रहा है नहीं कर रहा है, ये भी मुझे देखना है।
अगर मैं वन परसेंट कमा रहा हूँ तो मेरे को ऐसा नहीं करना है कि भाई मैं यहाँ पर पचास परसेंट का रिस्क लूँ, मैं बीस परसेंट का रिस्क लूँ, ये नहीं करना है ना मेरे को, ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। तो अगर मैं पाँच परसेंट कमा रहा हूँ तो सही है, मैं थोड़ा रिस्क ज़्यादा ले सकता हूँ, वहाँ पर रिस्क ज़्यादा रहता ही है। लेकिन अगर मेरे को कमाना ही वन परसेंट है, टू परसेंट ही कमाना है, तो उस कंडीशन में मेरा रिस्क भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वो चीज़ ध्यान रखनी है कि मैं कितना प्रीमियम कलेक्ट करूँगा आने वाले टाइम में। कभी मैं रिस्क में भी जाता हूँ तो मेरे को कैसे करना है उस चीज़ का मेरे को पूरा प्रॉपर आइडिया होना चाहिए। तो उसके हिसाब से अब एक एग्जाम्पल से यहाँ पे समझ लेते हैं। If you sell a put option and received two hundred per share, मतलब बीस रुपये प्रीमियम हमने सेल करा और लॉट साइज उसका हंड्रेड का है, तो मेरे को पता है कि मेरे को दो हज़ार रुपये आना है घर में। अब ये दो हज़ार रुपये जो आ रहा है वो मेरे रिस्क टॉल रिस्क को कंपनसेट करता है क्या, ये मैं समझाना चाह रहा हूँ कि मेरे रिस्क को वो दो हज़ार रुपये जो मैं कमा रहा हूँ वो मेरे रिस्क को कंपनसेट करता है, इस चीज़ को मेरे को समझना है। उसके हिसाब से how much premium I receive, कितना प्रीमियम मुझे रिसीव करना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो ये डिपेंड ऑन Strategies के ऊपर भी डिपेंड रहता है कि आप कौन सी स्ट्रेटजी बना रहे हैं, उसमें रिस्क कितना है, कितना रिवार्ड है, वो चीज़ भी समझनी है। अब एक और हम आ जाते हैं कि how much risk is involve. ये इलेवन पॉइंट हो गया हमारा कि the risk each trade by considering factors like volatility, strike price हो गया, डिस्टेंस फ्रॉम करंट प्राइस हो गया, एंड योर एक्सपोजर। तो ये रिस्क कितना इन्वॉल्व है मेरे ट्रेड में, ये मुझे पता होना चाहिए कि मैं जो ट्रेड बना रहा हूँ उसमें रिस्क कितना इन्वॉल्व है। देखो हम मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि प्रॉफिट के पीछे हमने नहीं भागना है, हमने अपने रिस्क को मिनिमाइज करना है। अगर हम अपने रिस्क को मिनिमाइज कर लेते हैं तो प्रॉफिट तो बाजार हमें दे देता है। अगर हम अपने रिस्क को मिनिमाइज करते हैं तो प्रॉफिट बाजार हमें दे देता है। ओके, तो एक एग्जाम्पल से और समझ लेते हैं इसे। Selling a put at 950 when the stock is thousand. अगर हज़ार रुपये पे कोई एक स्टॉक है जिसका करंट मार्केट प्राइस हज़ार है और जिसका हम 950 पे पुट सेल कर रहे हैं, तो वहाँ पर हमारा रिस्क फॉलिंग बिलो 950 ये हमें पता है। Potential requires you to buy the stock at that price. मतलब अब यहाँ पर फिर वही बात आ गई सीएसपी वाली कि हमारे पास वो पोटेंशियल होना चाहिए कि हम नीचे अगर आ जाता है 950 के नीचे आ जाता है तो वहाँ पर अपनी पोजीशन को कैश में कन्वर्ट कर सकें। सही, तो रिस्क इन्वॉल्व हमें पता होना चाहिए कि कितना रिस्क है। और इसी को मैं अगर दूसरे तरीके से समझूं कि भाई मेरे पास मेरे पास पोटेंशियल नहीं है कि मैं नीचे में कैश में शेयर बाय कर सकता हूं, तो अगर मैं 950 के पुट को सेल कर रहा हूं तो मैं एटलीस्ट 900 के पुट को बाय भी कर लूं वहां पर, जिससे मेरे को पता होना चाहिए कि मेरा रिस्क कितना है।
मेरा रिस्क कितना है। अगर मैं नेकेड बेचता हूँ तो मेरे को पता है डाउन साइड में अनलिमिटेड रिस्क है, तो उससे बचने के लिए मेरे पास उतना कैपिटल होना चाहिए कि मैं स्टॉक को नीचे में बाई कर सकता हूँ, सही है। तो इसलिए क्या है, how much risk is involve, ये भी हमें पता होना चाहिए कि मेरे ट्रेड में कितना रिस्क इन्वॉल्व है, क्या मैं उस रिस्क को झेल सकता हूँ, ये मेरे को पता होना चाहिए। अगर नहीं झेल सकता तो अपने रिस्क को मिनिमाइज करना जरूरी है फिर वहाँ पर। अब हम आ जाते हैं how many lots should I trade, कितने लॉट्स में मुझे काम करना है। ये भी बहुत बड़ी गलतफहमी लोगों को रहती है कि भाई मेरे को एक लॉट में करना है, पाँच में करना है, दस में करना है, कितने लॉट में करना है। तो ये हमें पता होना चाहिए, हमारे अकाउंट साइज के हिसाब से हमें पता होना चाहिए, अपने अकाउंट साइज के हिसाब से हमने रिस्क लेना होता है। इसका एग्जाम्पल मैं बता देता हूँ। If your account size is one lakh rupees, अगर मेरा अकाउंट साइज वन लाख रुपीज़ का है और मैं कंफर्टेबल हूँ कि मैं दो परसेंट ही रिस्क ले सकता हूँ, तो मेरा काम क्या है, you must you might trade one lot one thousand stock. मतलब मेरे को हज़ार क्वांटिटी से ज़्यादा नहीं लेना है। क्यों? क्योंकि मेरे को दो परसेंट नीचे तो मेरा रिस्क ही है। अगर मैं एक लाख रुपए मेरे पास हैं, मैंने हज़ार क्वांटिटी बाय करी है किसी स्टॉक की, तो मुझे पता है कि दो परसेंट नीचे अगर वो आता है तो मेरा बस हो गया मेरा काम यहाँ पर। तो मेरे को मेरा पोटेंशियल लॉस पता होना चाहिए, मुझे मेरा मैक्सिमम रिस्क पता होना चाहिए। तो यहाँ पर मेरे को एक ही ट्रेड, एक ही लॉट से काम करना है। अगर हज़ार का क्वांटिटी है तो एक लॉट से ही मुझे काम करना है, अगर मेरी कैपेसिटी दो परसेंट रिस्क की है तो। ओके, तो ये हो गया हमारा क्या, how many lots should I trade. अब हम आ जाते हैं stay away from fear and greed. देखो ये भी बहुत ज़रूरी है कि हम कभी-कभी क्या होता है, स्टॉक ऊपर भागता है और हम देखते हैं अरे ये भाग रहा है और हम वहाँ पर चढ़ जाते हैं बाय करने के लिए, और फिर क्या होता है वो नीचे आ जाता है। फिर यहाँ तो हमें लालच आया, सही है, यहाँ पे ग्रीड आया, हमने बाय कर लिया, नीचे गिरता है तो डर के मारे, फियर के कारण हम यहाँ पे लॉस बुक करके निकल जाते हैं। तो ये फियर एंड ग्रीड से मैं बोलता हूँ कि इससे हमेशा दूर रहना है, ये बात हमेशा ध्यान रखनी है। ये देखो यहाँ पर एग्जाम्पल से भी आपको समझ में आएगा। हमें हमारा जो हमने प्लान बनाया है, जो भी हमारा सेटअप है कि हमने एंट्री कहाँ पर लेनी है, एग्जिट कहाँ पर लेना है, ये प्री डिसाइड होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई भी स्टॉक भाग रहा है हम भी उस पर भागते भागते चढ़ गए, तो ये चीज़ भी हमने ध्यान रखनी है। ओके, तो बाकी धन्यवाद। और कुछ आपके क्वेश्चंस रहेंगे, कोई भी कमेंट्स रहेंगे किसी भी चीज़ को लेके, तो कमेंट जरूर करिएगा, आपके क्वेश्चंस जरूर करिएगा वीडियो के नीचे, तो मैं कोशिश करूंगा आने वाले वीडियो में उसका आंसर करने के लिए। धन्यवाद।